नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों, मैं करुणा आज बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेकर के आई हूँ उन स्टूडेंट्स के लिए जो इस वक्त यानी कि इस ईयर 2022 में board exam देने वाले हैं 10th और 12th का। तो बेटा, आप लोगों को पता है कि 26 तारीख से आपके board exam स्टार्ट है। उससे पहले ही cbse ने आपको एक गिफ्ट दिया है और वो गिफ्ट क्या दिया है वो बताने से पहले बेटा, अगर आप शिक्षा प्रवाह पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक भी शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, video अच्छी लगे तो video को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो बेटा, cbse आपको गिफ्ट देने वाली है और क्या देने वाली है तो देख लेते हैं। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड cbse की तरफ से 10वीं 12वीं टर्म 2 की परीक्षा 26 अप्रैल से आयोजित की जाएंगी। बोर्ड की तरफ से डेट शीट जारी की जा चुकी है। एक खबर आई थी कि इसके मुताबिक बोर्ड अब ऑफिशियल website यानी C B S E dot government dot in या C B S E result dot in पर टॉपर्स की कॉपियों को upload करेगा। यस बेटा, बस यही है जो आज की बढ़िया सी न्यूज़ है कि ये दो ऑफिशियल website जो आपको यहाँ पर दिख रही हैं, यहाँ पर cbse board upload करने वाला है टॉपर्स की कॉपियों को। कौन से? उन कॉपियों से हमको क्या मदद मिलती है? हमको पता चलता है कि हमें आंसर्स कैसे लिखने हैं और किन तरह से हम आंसर्स के पैटर्न को लिखेंगे तो हम मैक्सिमम मार्क्स अपना अचीव कर पाएंगे, अच्छे मार्क्स हम रिसीव कर पाएंगे। आगे देख लेते हैं, हिंदुस्तान हिंदी एक न्यूज़पेपर है जिसमें एक खबर प्रकाशित की गई थी कि बेहतर रिजल्ट देने वाले स्कूल और छात्रों की कॉपी को सार्वजनिक किया जाएगा। 10वीं और 12वीं टॉपर्स की विषयवार यानी कि हर सब्जेक्ट की कॉपी आधिकारिक website यानी कि C B S E dot government dot in पर डाली जाएगी। साथ ही अन्य छात्रों के फ़ायदे के लिए भी बोर्ड स्कूलों को कॉपी भेजेगा। इसके साथ ही बेटा आप लोगों को बता दिया जाए कि cbse टर्म 1 कक्षा 10 की परीक्षाएं 3 नवंबर से 11 दिसंबर 2021 तक हुई थी। आपको पता ही है कक्षा 12 की जो टर्म फर्स्ट की परीक्षाएं वो 1 दिसंबर से लेकर के 22 दिसंबर तक हुई थी। टर्म 2 की परीक्षाएं 26 अप्रैल से शुरू होने वाली है और फाइनल रिजल्ट जो होगा बेटा वो आपका दोनों परीक्षाओं के अंकों को मिला करके जारी किया जाएगा। इधर बोर्ड की तरफ से टर्म 2 के एडमिट कार्ड जारी करने की तैयारियां भी शुरू कर दी है। बताया जा रहा है कि दो दिनों में, एक या दो दिन में बोर्ड अपनी तरफ से एडमिट कार्ड भी जारी कर देगा टर्म 2 के लिए और फिर उस एडमिट कार्ड को भी आप ऑफिशियल website से जा कर के डाउनलोड कर सकते हैं और ऑफिशियल website वही है C B S E dot government dot in. तो दोस्तों आशा करती हूँ आपको ये न्यूज़ अच्छी लगी होगी, video भी आपको अच्छी लगी होगी तो video को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। इसी तरह की और इन्फॉर्मेशंस के लिए, आंसर कीज़ के लिए, मार्किंग स्कीम के लिए, previous year papers के लिए।